प्रधानमंत्री मोदी ने कोरोना के खिलाफ जंग में देशवासियों से मदद की अपील की है। इसके लिए पीएम केयर्स फंड बनाया गया है। इस फंड में देश का कोई भी नागरिक स्वेच्छा से दान कर सकता है। प्रधानमंत्री ने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर इसकी अपील की है और साथ में अकाउंट नंबर समेत तमाम जानकारी भी शेयर की है। पीएम ने साफ साफ कहा कि हम दान की छोटी से छोटी राशि स्वीकार करते हैं। हर कोई अपनी क्षमता के अनुसार दान कर सकता है। इस फंड का इस्तेमाल आने वाले दिनों में अन्य आपदाओं के समय भी किया जाएगा। मैं सबसे अपील करता हूं कि भारत को स्वस्थ बनाने की इस मुहिम में शामिल हों। बॉलीवुड एक्टर Akshay Kumar ने पीएम केयर्स फंड के लिए पच्चीस करोड़ रुपए का दान किया है। Akshay ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी और कहा कि अभी लोगों की ज़िंदगी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बाहुबली स्टार Prabhas ने चार करोड़ और वरुण धवन ने तीस लाख रुपए दिए हैं। क्रिकेटर Suresh Raina ने बावन लाख रुपए का दान दिया है। इसमें इकतीस लाख रुपए पीएम केयर्स फंड के हैं और इक्कीस लाख रुपए उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री डिजास्टर रिलीफ फंड के लिए हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बीजेपी के सांसदों से अपील की है कि वो एमपी एमएलए फंड से एक एक करोड़ का दान पीएम केयर्स के लिए दें। लोकसभा में बीजेपी के तीन सौ तीन सांसद हैं, जबकि राज्यसभा में इसके तिरासी सांसद हैं। अगर हर सांसद एक एक करोड़ का दान करता है तो ये राशि तीन सौ छियासी करोड़ रुपए हो जाएगी।
भारत में कोरोना का कहर बढ़ता ही जा रहा है। देश में अब तक आठ सौ तिहत्तर लोग इस बीमारी की चपेट में आ चुके हैं, जबकि उन्नीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में अभी इलाज के लिए वेंटिलेटर, मास्क से लेकर सैनिटाइजर्स तक की ज़रूरत है। ऐसी हालत में कई तरफ से मदद के हाथ भी उठने शुरू हो गए हैं। देश के जाने माने उद्योगपति टाटा सन्स के मानद चेयरमैन Ratan tata ने ट्वीट कर टाटा की तरफ से पाँच सौ करोड़ रुपए की सहायता की घोषणा की है। Ratan tata ने ट्वीट कर कहा है, इस दौर में कोविड नाइन्टीन संकट सबसे कठिन चुनौतियों में से एक है। टाटा समूह की कंपनियां हमेशा ऐसे समय में देश की ज़रूरत के साथ खड़ी हुई हैं। इस समय देश को हमारी ज़रूरत अधिक है।
महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर ने शुक्रवार को coronavirus के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए पचास लाख रुपए दान देने का फैसला किया है। सचिन तेंदुलकर coronavirus से लड़ने के लिए अब तक के सबसे ज्यादा डोनेशन देने वाले भारत के पहले खिलाड़ी बन गए हैं, जिससे कि मेडिकल उपकरण खरीदे जा सकें। coronavirus से लड़ने के लिए हर कोई अपने हिसाब से मदद कर रहा है। इस बीच बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने महामारी से लड़ने के लिए दस लाख रुपए की मदद का ऐलान किया है। सिंधु ने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश सरकार को पाँच पाँच लाख रुपए दान में दिए हैं। इससे पहले Sourav Ganguly, Bajrang Punia, cricket association of Bengal और महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन ने डोनेशन दी है। सिंधु ने जैसे ही दस लाख रुपए मदद की घोषणा की, वैसे ही फैंस ने भारतीय क्रिकेटरों को जमकर ट्रोल किया।
और उन पर सवाल उठाए, क्योंकि उनकी तरफ से डोनेशन की कोई खबर नहीं है, जिसको लेकर फैंस काफी नाराज और भड़के हुए हैं। एक ऐसे ही फैन ने लिखा, हमारे देश में क्रिकेटर सबसे ज्यादा अमीर खिलाड़ी हैं, लेकिन अभी तक जरूरत के समय कोई भी आगे नहीं आया है। ये समय है उन लोगों की मदद करने का जिन्होंने आपको बहुत प्यार दिया। विराट कोहली, रोहित शर्मा, महेंद्र सिंह धोनी, सचिन तेंदुलकर और Suresh Raina. सिंधु, इस डोनेशन के लिए आपको शुक्रिया।